नमस्कार किसान मित्रों किसान मित्रों, आज हम आपको मार्शल दवा के बारे में पूरी जानकारी देंगे, जो कि एफएमसी कंपनी की आती है। इसका टेक्निकल क्या है, किन किन फसलों पर इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसके प्रयोग दर मात्रा क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी देने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। किसान मित्रों, मार्शल जो दवा है ये एफएमसी कंपनी की आती है और इसका प्रयोग आप रस चूसक कीट के लिए प्रयोग कर सकते हैं। इसका जो टेक्निकल होता है वह Carbosulfan 25 percent EC carbosulfan 25 percent EC formulation में आता है। यही दवा धानुका कंपनी की आतंक के नाम से आती है किसान मित्रों। किसान मित्रों, इसका प्रयोग आप लगभग सभी फसलों में कर सकते हैं। चबाने वाले कीट व रस चूसक कीट दोनों प्रकार के कीटों को यह कंट्रोल करता है। इसका प्रयोग आप बैगन की फसल में फल छेदक व तना छेदक दोनों के रूप में कर सकते हैं। फल छेदक व तना छेदक दोनों पर यह बहुत ही अच्छा कार्य करता है। इसका प्रयोग आप टमाटर की फसल में भी कर सकते हैं। जब कीटों का प्रकोप बहुत ज़्यादा बढ़ रहा हो तब इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। इसका प्रयोग किसान मित्रों जब आप करते हैं तो ये पौधे के पूरे भाग में पहुंच जाता है और जो कीट इसको चबा चबा कर खाते हैं उनके पेट में जब ये पहुंचता है तो उनका पेट फट जाता है, जिस प्रकार कीट की मृत्यु हो जाती है। और दूसरा, ये कीट के संपर्क में आने से, कीट की त्वचा के संपर्क में आने से कीट का जो भोजन बनाने का प्रोसेस होता है वह बंद हो जाता है, जिससे कीट स्वतः मर जाते हैं। किसान मित्रों, इससे आप माहू, उड़ने वाले रस चूसक कीट, धान की फसल में तना छेदक, aphid, acid, jassid, white fly, उड़ने वाला हापर, यहाँ तक कि ये थ्रिप्स को भी बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल करता है। इसका प्रयोग आप सभी प्रकार की फसलों में कर सकते हैं। किसान मित्रों, जैसा कि हमने पहले भी बताया कि आप बैगन की फसल में इसका प्रयोग तना छेदक व फल छेदक दोनों में कर सकते हैं।
इसका आप दोबारा स्प्रे यानी पुनः दोबारा स्प्रे आप आठ से दस दिनों के बाद कर सकते हैं। इसका स्प्रे करने के लगभग तीन घंटे के बाद यह कार्य करना प्रारंभ कर देता है। किसान मित्रों, इसी फार्मूलेशन वाली जो भी इंसेक्टिसाइड होती हैं उसका प्रयोग आप फ्लावरिंग स्टेज पर ना करें, क्योंकि इससे हो सकता है कि फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या आ सकती है, अर्थात फूल गिरने की समस्या आ सकती है। तो मार्शल का प्रयोग, यह इसका जो टेक्निकल है इसी फार्मूलेशन में है, तो इसका प्रयोग आप फ्लावरिंग स्टेज पर ना करें और इसको आप सल्फ़र के साथ या अन्य कोई जो फर्टिलाइज़र है उसके साथ मिश्रित करके इसका छिड़काव किसी भी फसल पर ना करें, जिससे यदि आप किसी भी फर्टिलाइज़र के साथ इसका मिश्रण बनाकर, घोल बनाकर छिड़काव करते हैं तो आपकी फसलों को यह नुकसान पहुंचा सकती है। इसलिए किसी भी फर्टिलाइज़र के साथ इसका घोल बनाकर आप छिड़काव ना करें। किसान मित्रों, टमाटर की फसल में आप देखते होंगे कि फल छेदक बहुत ही प्रभावी रूप से होता है और इसको नियंत्रित करने के लिए तरह तरह की दवाइयों का प्रयोग, तरह तरह की इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करना पड़ता है। तो आप अपना खर्चा व समय बचाते हुए मार्शल दवा का, जो कि एफएमसी कंपनी की आती है, का प्रयोग कर सकते हैं। किसान मित्रों, इसकी पैकिंग साइज़ सौ एम एल, ढाई सौ एम एल, एक लीटर तक की फाइल में ये अवेलेबल होती है। इसकी डोज जो होती है वह चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। किसान मित्रों, अर्थात दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से इसका घोल बनाकर आप अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव कर सकते हैं। यदि आपकी टंकी पंद्रह लीटर की है तो आप तीस एम एल, बीस लीटर की है तो चालीस एम एल और दो सौ लीटर पानी में इसको चार सौ एम एल घोल बनाकर आप अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव कर सकते हैं। किसान मित्रों, यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें।